और उसमें religious places, sites and shrines ये स्पेसिफाई किया गया है। ये इंटरनेशनल लॉ के ख़िलाफ़ होगा।
वापस जाने के बारे में सोच रहे हैं, उन्होंने अपने पासपोर्ट जमा करवा दिए हैं, वो कहते हैं कि हम इधर सेफ नहीं हैं।
एक चीज।
जय हिंद दोस्तों, Modi Days में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों, आज pak media बात करें कैसे यूएन ने एक ऐसा रेजोल्यूशन पास किया है जिसके बाद pakistan में अगर पाकिस्तानी सरकार ने हिंदुओं के ऊपर या उनके मंदिरों को तोड़ा तो उसका नतीजा उन्हें भुगतना पड़ेगा। यूएन ने एक रेजोल्यूशन पास किया है जिसके मुताबिक अगर किसी भी देश ने उनके देश के अंदर रहने वाले माइनॉरिटीज़ के रिलीजन के ऊपर हमला किया तो वो इंटरनेशनल लॉ के खिलाफ होगा और इस रेजोल्यूशन पे सभी देशों ने उसके हक में वोटिंग की। तो pakistani media आज इसके ऊपर बात कर रहा है। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है तो इसे आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए और इंतज़ार न करके ये वीडियो देखते हैं।
कि यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली ने एक रेजोल्यूशन पास किया है जिसमें किसी भी मज़हब के लोगों को उनके ऊपर अटैक, उनकी किताबों पर अटैक, उनके निशान की बेइज्जती के ख़िलाफ़ एक रेजोल्यूशन पास किया है। एक्चुअल में ये रेजोल्यूशन pakistan पेश करना चाहता था सिर्फ मुसलमानों के लिए कि जो स्वीडन में कुरान जलाया गया है, तो कुरान मुसलमान और इस्लामिक रिवायात को पामाल करने के लिए, बेइज्जत करने के लिए ये रेजोल्यूशन लाए थे। लेकिन फिर उनको पता चला कि इस बार वो इस्लामोफोबिया वाला ड्रामा नहीं होगा, इस बार लैंग्वेज ज़रा चेंज रखनी होगी। मोरक्को के रेजोल्यूशन में कहीं भी इस्लाम के हवाले से बात नहीं की गई, इसीलिए वो 193 मेंबर हैं यूनाइटेड नेशंस के जनरल असेंबली में, वो सब के सब ने एग्री किया और वो रेजोल्यूशन पास हो गया। एक्चुअल में रेजोल्यूशन की लैंग्वेज ये डाली गई है कि बहुत ही स्ट्रांगली वायोलेंस के जो एक्ट है ना, किसी भी इंसान के ख़िलाफ़, चाहे वो किस धर्म के आधार पे, धर्म के आधार पे किसी भी इंसान के साथ वायोलेंस के एक्ट, ऐसे ही एक्ट किसी रिलीजियस सिंबल्स या होली बुक्स या उनके घर या उनकी प्रॉपर्टीज़, उनके बिजनेस, उनके स्कूल, उनके कल्चरल सेंटर या उनकी प्लेस ऑफ वर्शिप पे अगर ऐसा अटैक होगा ना किसी भी रिलीजियस उसके ऊपर, और उसमें religious places, sites and shrines ये स्पेसिफाई किया गया है। ये इंटरनेशनल लॉ के ख़िलाफ़ होगा और इसमें कहीं भी इस्लाम या मुसलमान का नहीं, इसका मतलब किसी भी मंदिर के ऊपर, किसी भी गीता के ऊपर, बाइबल के ऊपर ये होगा, ये इंटरनेशनल लॉ के ख़िलाफ़ होगा। मैं समझता हूँ कि ये बहुत अच्छा हुआ, क्योंकि जब कोई कुरान पे या इस्लाम पे या मुसलमान की मस्जिद पे या कोई ऐसा जब वाक़या होता है तो तो छप्पन मुल्क खड़े होकर चीखना शुरू कर देते हैं। लेकिन आए दिन pakistan में मंदिरों को तोड़ा जाता है, गुरुद्वारों को तोड़ा जाता है, लड़कियों का फोर्स्ड कन्वर्जन होता है, हिंदू बिजनेसमैनों को, सिख बिजनेसमैनों के ऊपर अटैक होते हैं, क्रिश्चियनों के ऊपर होते हैं। तो अब इंटरनेशनल लॉ इधर लागू होना चाहिए। बस मसला यह है कि इसके लिए pakistan जैसा कोई मुल्क हो ना, pakistan जैसे मुल्क से मतलब भारत में कुछ भी एक सुई भी किसी मुसलमान को लगती है तो pakistan कितना इंटरनेशनलाइज करता है, चीज़ें फैलाई ना। लेकिन जब pakistan में होता है तो कोई बोलता नहीं। तो ये चीज़ करनी ज़रूरी है। अब अगर आपके पास एक चीज़ आई है इंटरनेशनल लॉ, तो आप इंटरनेशनल लॉ तोड़ रहे हैं रोज़ pakistan में। और मैंने कल के परसों के आ, अपने लाइव में भी कहा था कि मैं इस पे इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाना चाहता हूँ। अब तो बनता है, रोज़ की बुनियाद पर हो रहा है। अभी तो 150 साल पुराना मंदिर तोड़ा था, पारसियों का तो वजूद ही ख़त्म कर दिया है। पारसियों की भी इबादत गाहें थी हमारे कराची में, पारसी कॉलोनी होती थी, आज सब भाग गए।
तो फिर एक साइड पे हम ये कहते हैं कि सब इक्वल हैं, हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, सब इक्वल हैं। तो फिर अगर ज़्यादती होती है, कोई ऐसा वाक़या होता है, तो मिनॉरिटीज़ के साथ ही क्यों होता है? क्या इस वजह से होता है कि वो कम है या इस वजह से होता है कि pakistan में लॉ एंड ऑर्डर नहीं है?
सर, हिंदू वापस जाने के बारे में सोच रहे हैं, उन्होंने अपने पासपोर्ट जमा करवा दिए हैं, वो कहते हैं कि हम इधर सेफ नहीं हैं, हम इधर से निकलना चाहते हैं।
आबिद भाई, एक चीज़ लोग ये कहने लगे कि भाई आप जो उनसे बड़ी कम्युनिटी की आवाज़ उठा रहे हो, मिनॉरिटीज़ की आवाज़ उठा रहे हो, आपको पता है, और आप बड़ा इंडिया इंडिया करते हो, आपको पता है कि इंडिया में मुसलमानों के साथ क्या हो रहा है। एक मेरी बात सुने, क्या ये कोई लॉजिक है कि इंडिया में पहले नंबर पे तो जो मैंने इंडियन से बात करता हूँ, मुस्लिम से बात करता हूँ, वो तो कहते हैं हम अल्हम्दुलिल्लाह बहुत फिटफाट हैं, लेकिन let's suppose मान भी लिया, मान एक सेकंड के लिए let's suppose वहाँ पे कुछ हो भी रहा है, तो भाई इसका क्या मतलब है कि हम यहाँ पे करेंगे? एक बात है।
देखिए यहाँ ये चीज़ अब आप देखिए, इंडिया से वो लड़के, आपका इंटरव्यू मैं देख रहा था कि दो लड़के थे इंडिया से स्टडी करके आए थे, वो हिंदू थे वो लड़के।
हाँ, हिंदू थे, वो।
अब मुझे ये बताइए कि वो आके अगर कोई ऐसी बात होती तो आपके चैनल पे बता रहे होते कि यार ऐसा कुछ हो रहा है।
हम्म।
और हमें देखिए, हम पाकिस्तानी हैं, हमने pakistan को देखना है, pakistan में क्या हो रहा है, इंडिया में क्या हो रहा है। भाई चले जो देख लो जाके इंडिया में क्या हो रहा है।
ऐसे ही है।
तो आप ये फजूल की बातें जो है ना, अजीबो गरीब आप करते हो, पहले pakistan को देखो।
चलिए दोस्तों इस वीडियो पे बात करते हैं। तो ये जो UN Resolution पास हुआ है ये बहुत ही अच्छा काम हुआ है और pakistan की दो नंबर यहाँ पे काम नहीं। जैसे आरिफ भाई ने कहा कि pakistan ये रेजोल्यूशन सिर्फ इस्लाम या मुस्लिमों के लिए ही पास करवाना चाहता था, पर दूसरे देशों ने ये होने नहीं दिया और यहाँ पे उन्होंने सभी रिलीजन को डाला है और किसी भी रिलीजन के खिलाफ कुछ भी होना गलत बात है। तो सभी देशों ने यहाँ पे सही काम किया है और pakistan की दो नंबर ही यहाँ पे काम नहीं आई। तो ये रेजोल्यूशन जो पास हुआ है ये pakistan में जो हिंदू है उनके लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है, क्योंकि आपने देखा होगा कुछ दिनों पहले ही हिंदुओं के डेढ़ सौ साल पुराने मंदिर को कराची में तोड़ दिया गया। तो ये रेजोल्यूशन जो पास हुआ है इसके मुताबिक अब pakistan के खिलाफ भी इंटरनेशनल लॉ अप्लाई होगा। और आपको पता है कि pakistan दुनिया के और यूएन के भीख पे जिंदा रहता है। तो ये जो रेजोल्यूशन है ये pakistan के लिए बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है, क्योंकि इससे pakistan के पैसे बंद हो सकते हैं। तो कम से कम अब पैसों के लिए ही pakistan, pakistan में जो हिंदू है उनके लिए थोड़ा ही सही कुछ ना कुछ करेगा उनके प्रोटेक्शन के लिए। मुझे लगता है अगर इस पे भारत ने, इस रेजोल्यूशन के बेस पे भारत ने pakistan पे प्रेशर अप्लाई किया, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि अब हिंदुओं पे अगर पाकिस्तानी सरकार ने कुछ भी किया तो इंटरनेशनल लॉ के खिलाफ होगा और pakistan इससे बच नहीं सकता। तो आखिर में मैं ये कहूँगा कि ये जो रेजोल्यूशन पास हुआ है ये पाकिस्तानी हिंदुओं के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है और भारत को इसका इस्तेमाल करना चाहिए pakistan में जो हिंदू है उनकी सुरक्षा करने के लिए। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.